दोस्तों के पास परसंदे रखा देखेगा तीन बटे 5 की पाउर 6 इंटू 4 बटे 3 की पाउर 9 इंटू 5 बटे 6 की पाउर 11 इंटू 9 बटे 10 की पाउर 7 का मान क्या होगा बहुत ही आसन सा परसंद पाउर के दिन पर पिर गनोट करना कुछ नहीं है देखो तीन की पावर भी 6 है नीचे पाँच की पावर भी 6 है गुना इसको क्या दो में रिटो रह सकते हैं दोस्तो चार क्या होता दो की पावर दो तो दो इंटू नो नो दुने ठारा तो दो की पावर अठारा कहूंगा नीचे तीन की पावर नो कहूंगा गुना पाँच क तो दो की पावर भी साथ होगा और पांच की पावर भी साथ होगा अब क्या कर सकते हैं सारे गुना में है जो पावर जहां कट रहे हो काट दीजिए उपर देखेगा तीन की पावर च्छे है और उपर दोस्तो क्या है तीन की पावर चोदा है चोदा और च्छे बीस तो तीन की पावर 14 और 6 बीस नीचे दोस्तों तीन की पावर 9 और 11 बीस तो तीन की पावर सारी हट चुकी दो की पावर दोस्तों दो की पावर में बात करूं तो उपर 18 है और नीचे दो की पावर के दोस्तों 11 और 7 अठारा है दो की पावर 18 दो की पावर 11 और 7 अठारा ये भी कट जाएगी पांच की पावर दोस्तों उपर ग्यारा है नीचे पांच और साथ तेरा है उपर ग्यारा है और नीचे साथ और पांच तेरा है तो पांच की पावर ग्यारा बटे पांच की पावर तेरा ग्यारा से तेरा कटेगी नीचे होगी दोस्तों पांच की पाव और दो अर्थात एक बटा 25 एक बार क्यूशन को फिर रिपीट कर देता हूँ बहुती आसा चोड़ा परसन था तीन की पाउर च्छे था रख दिया पांच की पाउर च्छे था रख दिया इसके बाद में आपने चार को तोड़ा दो दूनी चार दो की पाउर अठारा हो देखे तीन की पाउर च्छे थी और तीन की पाउर चोदा थी चोदा और च्छे बीस नीचे नोर ग्यारा बीस कट गया उपर दो की पाउर अठारा था नीचे दो की पाउर क्या था दोस्तो ग्यारा और साथ अठारा ये भी कट गया उपर पांच की पाउर ग्यारा है एक बटा पच्चीज थैंक्यू दोस्तो जै हिंट जै बार